हेलो एवरीवन, आज हमारी रसोई में बन रहा है सांभर। आजकल idli, dosa, sambar सभी स्टेट के लोगों को पसंद आता है, हर जगह हर कुछ बनता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम सांभर बनाना साउथ इंडियन स्टाइल में। इसके लिए हम पहले अरहर दाल को अच्छे से धो करके मैंने डेढ़ कप दाल लिया है, उसमें टमाटर और प्याज, नमक और हल्दी ये सब डाल के हम cooker में पाँच से छः सीटी लगा लेंगे। दो चार लहसुन की कलियाँ भी डालनी है और इस, इसमें मतलब एकदम गलाने तक दाल हमें जैसे नॉर्मल दाल बनाते हैं ऐसे बिल्कुल गला लेना है छः सात सीटी लगा करके। उसके बाद अब चलते हैं आगे की तैयारी के लिए। इसके लिए हमें इमली को गर्म पानी में भिगो के रख देना थोड़ा सा खटास के लिए। और हरी सब्जी कुछ इस तरह है, ये आप अपने अकॉर्डिंग भी चुन सकते हो जो आपको पसंद हो। अब ये तड़के के लिए है, तो जब तेल गर्म हो उसमें सूखी लाल मिर्च, चना दाल, कढ़ी पत्ता और छोटे छोटे प्याज, इनका हम तड़का लगा देंगे। और थोड़ा सा हींग भी डालना है यहाँ पे। ये ये जब तड़के थोड़े से फ्राई हो जाएँगे फिर हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज। ये थोड़ा सा बारीक कटा प्याज है, इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद हम जो हमारी जो सब्जियाँ हैं उसमें से जो देर तक पकती है उनको पहले डालना है। तो drumstick को थोड़ा टाइम लगता है तो ये हम पहले डालेंगे, फिर धीरे धीरे करके जो इससे कम देर समय लगता है पकने में उस तरह से सब्जी जो आपने यूज़ किया है उसको डालना है। उससे कम टाइम में गाजर और ये मैंने कद्दू लिया था वो सब पकता है, और मटर को हम सबसे लास्ट में डालेंगे। इस तरह से सारी सब्जियां डाल के हमें अच्छे से इसे भून लेना है। भूनने के बाद इसमें हम थोड़े से मसाले जैसे थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा नमक, ये सब भी डालेंगे। ये सब मिक्स करने के बाद हमने जो दाल उबाल के रखी थी वो सब डाल देंगे। और इसके बाद हम थोड़ा सा चलाने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। दाल में पानी डालने के बाद हमें पूरी सब्जी को अच्छे से उबालना है गाढ़ा करने तक। और उबलने के बाद हमने इसमें क्या करना है, सांभर पाउडर जो हमने रखा था वो डाल देना है हमें। सांभर पाउडर डालने के बाद दो से तीन उबलने देना है। फिर हमने जो इमली रखी थी भिगो के, वो इमली निचोड़ के हमें इस वो पानी भी इसमें डाल के उसे भी दो तीन मिनट तक बॉईल कर लेना है हमें अच्छे से ढक करके। अभी हमारी लगभग ये सांभर तैयार हो गई है। अब इसमें हम अलग से एक तड़का लगाएंगे ताकि इससे खूबसूरत और स्वाद और निखर के आए सांभर में। इसके लिए तेल गरम करके इसमें जीरा, लहसुन, सूखी लाल मिर्च, हींग और कढ़ी पत्ता ये सब डाल के हमें एक छोटा सा तड़का और कश्मीरी लाल मिर्च देना ताकि एक अच्छा सा कलर आए। आप ये तड़का स्किप भी कर सकते हो और डालने से बहुत टेस्टी और खूबसूरत लगता है सांभर देखने में। और ये तड़का हम दाल में मिक्स कर देंगे तो हमारी सांभर रेडी हो गई है। आइए मैं इसको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। आप एक बार ज़रूर सांभर इस तरह से बनाना, इजी प्रोसेस है, जल्दी बन जाता है और बहुत टेस्टी होटल के जैसा। Okay friends, thank you.